भी हुई कि पती के आप लोग का सवागत है और यह लेसा नहीं स्टाट करें है और यह लेसन हैमारा पर चेज एंड अड्ज आर्डर मेनेजमेंट यानि जो पर्चेस के लिए हमें प्लेज करना है किस सप्लायर को कितनी क्वांटिटी के लिए प्लेज करना है और अगर हमारे कुछ से कोई हमें आउडर मिल लाए है तो इस तरह से हम क्लोज करेंगे ये सारा चीज हम लोगों यहां पे देखना है ठीक यानि इसका में उद्धिस यह है कि हमारे पास स्टॉप प्रापर मिंटेल हो ना तो हाइयर स्टॉप का रिस्क हो और ना लोवर स्टॉप का डर कि दो चीज तीसरी चीज हमारे कश्टमर को टाइम से स्टॉप लेबल हो जाए इसके लिए हम लोगों को पर्चेज और सेल्स आउडर को बहतर तरीके से मैनेज करना आना चाहिए समय से पहले आडर हम प्लेस कर दें जब कुछ क्वाणिटी बचा हो उस समय आडर प्लेस कर दें यह चीज महाद वोड है तो इस लेसर को समझने से पहले एक यहां पर आपके पास प्रोसेसिंग दे रखा है एक डाइग्राम दे रखा है इसको बोला जाता है पर्चेज आडर बाउचर यारी जब कभी अपने सप्लायर को किसी प्रोडेक्ट के लिए आडर देना हो तो वहां पर यूज होता है पर्चेज आडर बाउचर और यह इस बाउचर में इंट्री करते समय जो रिफ्रेंस नंबर होता है वह होता है पी यो नंबर पियो मतलब को आडर देंगे हमें यह प्रोडे कितनी कॉंटिटी में चाहिए उसके बाद जब हमारा अडर अप्रूव हो जाएगा हमारा प्राइज होगरा सब कुछ कंफर्म हो जाएगा तो हमारा सप्लायर हमको गुट्स भेजेगा और जब हमको पूट्स रिसीब होगा तो उसकी इ प्रोडेक्ट होगा है जो आपनों को ध्यान होगा अभी तो जगह हो गया है पहले जब कोई प्रोडेक्ट आपको मिलता था उसके साथ एक पेपर आता था उसके साइन करते थे ऐसा होता था ना और साइन करके वह लेकर जाते थे अभी भी देखिए पोश्टापी से कुछ आपको मिलता है पोश्टापी से अगर आपके पास कुछ आता है तो आप से क्या करता है साइन करता है जिससे एक कंफर्म राता है कि आइटम वारे इस रिसीवर को रिसीव हो है तीसरा है रिजेक्शन आउट लिखा है गुट्स रिटन विखोर बिलिंग यानि बिलिंग की प्रॉसेस से पहले परचेज इन्वाइस विंट्री करने से पहले अगर हमें वापस करना है तो उसकी इंट्री हमें करने होती है रिजेक्शन आउट मॉट रिक है इसलें हम नहीं बता रहें देखिए अगर पुट्स रिटन करने से से पहले बुट्स रिटन करने से पहले अगर हमें वापस करना है किसको अपने सप्लायर को बिलिंग से पहले अगर हमें वापस करना हो उसके लिए हम यूज करते हैं सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें यूज करना होगा रिजेक्शन आउट बाउट इसके बाद है उसके बाद है बिलिंग का प्रॉसेस उसके बाद जब फाइनल हमारा सप्लायर हमको इन्वाइस बना कर देगा बिल बना कर देगा तो उस प्रॉसेस को बोलते हैं बिलिंग यानि इन्वाइस जब आपको रिसीव होगा तो उस कंडिशन में आपको यूज करना पड़ेगा पर्चेज बाउचर का प्रयोग करके हम अपने पर्चेज इन्वाइस को क्या करते हैं रिकॉर्ड कर सकते हैं कि इंट्री कर सकते हैं उसके बाद इसमें इंट्री करते समय हमें ट्रैकिंग नंबर या चालान नंबर ध्यान में रखना है उसके बाद सबसे लास्ट में हमारे पास है गुट्स रिटर्न आफ्टर बिलिंग अगर बिलिंग के बाद हमें वापस करना है बिलिंग के बाद अगर हमें वापस करना है तो यह साटकर की अभी मिश्टेक है इसको अभी हम करेक्ट करवा देंगे नोट कर लिजिएगा अभी सिर्थ को समझना है कि जब और प्लेस किया तो परचेज आडर वाउचर उसके बदलेज आपको पुट्स मिला तो रिशिप्ट नोट वाउचर अगर किसी कारण वाउचर वाउचर उसके बदलेगा परचेज गाउचर और वाउचर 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 करना है तो यही समझना है अगर को सब्सक्रां बदलेगा और वाउचर सब्सक्राइं और नोत करसाएं। नोत क्लीर रहे थे नई आए गया तो पूछ लेना बता दिया जाये लिए इसमें से कुछ ऐसे होते हैं जो इन एक्टिव मोड में होते हैं तो हमें उनका यूज करने से पहले हमें उन्हें एक्टिव करना पड़ता है कि बासमझाया कुछ बाउचर्स ऐसे होते हैं जो इनक्टिव मोड में होते हैं इसलिए हमें उनका योज करने से पहले हमें उन्हें एक्टिव करना पड़ता है जैसे किसी से बात करना हो और इंसान तो रहा हो तोनेस पर इसको जगाना पड़ेगा ना तभी तो बात कर पाए या अगनाइसन कि सथा के लिए who are dealing inventory जो किसी इनवेंट्री में प्रटते करते हैं जो किसी प्रोडेक्ट में डिल प्रते हैं जा यह मिंटेन अंडर प्लेशेव लिए इस या डिस या नि जो अडर आपको ऩुटके कर सके और जो आडर आपने प्लेस किया उसको ट्रैक किया जा सकते हैं यह किसी भी आगनाईसम के रिए बहुत जरूरी है बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमने अपने सप्लायर को कौन कौन से ओर दिया है उसको लिए और हमको रिसीव तब होगा यह सब और अगर हमारे कृस्टमर ने हमको आडर दिया है तो उसको भी ऑड़कर सके जिसे आउन ताइम उसको प्रोडेक्ट कर से बस में जैसे हमारी मोवाइल की दुकार है एक छोटा सा बच्चा आया हमारे भैक साधी थे वह अच्छी बात है तो यहीं वाला यह फोन चाहिए तिक वीबो का फोन और हमारे भैयक साधी जो चौदा अप्रेयल को है ठीक और हमको उसके पहले यह प्रोडेक्ट चाहिए तो हमें ध्यान लखना पड़ेगा कि यह प्रोडेक्ट हम ऐसे टाइम तो प्लेस करें कि चौदा प्रेयल की साधी से पहले यह फोन आजा और उसको हम उप पूरें चाहिए वास गया है क्या चीज कि हाँ आराम से लेकिट सेल्पी कीजेगा थाविशा तो भास ना इसका ना तो हमें एक प्रोडेक्ट कराना है लेकिन कब आण टाइम डिलिवरी कराना आज की पास समय किर्दिक पास नहीं है ठीक है समय किसी के पास नहीं है इसलिए प्रोडेक्ट डिलिवर कराना आण ताइम अगर उसको ट्रैक नहीं करेंगे अपने सप्लायर से रवाइब फालोग नहीं करेंगे भई यह चाहिए तो हम क्या टाइम से मंगवा पाइंगी नहीं इसके लिए जरूरी है कि और फ्लेस करने के साथ तो टाइम ट्रैक कर सकें कि प्रोडेक्ट डिस्पैच हुआ की नहीं डिस्पैच वने बाद रास्ते में तो कहां पर है कि स्कॉरियर से आ रहा है कि इस ट्रांसपोर्ट से रहा उससे बात करते रहे जिसे चाहिए तो इसके लिए हमारा जरूरी है कि हम इन दोनों को ट्रैक कर सकें से महीं का ना अगर अगर अट drowning को दे रहे हैं उसको भी ट्रेक करना जरूरी है अगर कर रहे हम अखले क्सटमर के प्लेस पर टाइम से डीवर कर होता है यह दोनों चीज़े हमारे लिए जरूरी है इन टूड़े विजनेस वर्ड इस स्लोव आडर प्रोसेसिंग मैंनुवली यानि स्लोव प्रोसेसिंग मैंनुवली होता था रेजिस्टर्स पर उसकी इंट्री होती थी can ruin the business hence it is very important to digitize complete order processing by digitizing you can अगर हम order processing को digitalized करें तो क्या फाइदा मिलेगा सबसे पहला फाइदा मिलेगा इजली track the availability of the inventory यानि हमारा product कब तक available हो जाएगा यह हम track कर पाएं second चीज quickly reply to purchase order receive ठ्रामदी customer जो हमारा customer हमें order देगा उसे हम quick reply कर पाएंगे प्रोडेक्ट उपलब्द होगा या नहीं होगा तो कब तक होगा किस प्राइज पर होगा यह सब चीज़ हम quickly उसको reply कर पाएंगे तीसरा speed up purchase order approval dispatch delivery and project यानि पर्चेज आर्डर का approval जो है उस पर हम speed ला सकते हैं टाइमली कर सकते हैं ठीक उसके बाद dispatch का process हम टाइम से करा सकते हैं delivery का process हम टाइम ली करा सकते हैं आर्डर को timely ली क्लोज करते हैं इतना चारा वर्क कर सकते हैं इतना चारा वर्क कर सकते हैं in teleprime management of purchase and sales cycle is very simple and easy to maintain we can track the sales order till we reach the customer place the purchase order till we receive the goods from supply लिखा this tracking help in analyzing the region far outstanding order detail like delivered on time or not and the region for delay हमारा production times receive हो रहा है या नहीं अगर डिले हो रहा तो किस वज़े से डिले हो रहा है यह सब कुछ हम यहां से track करते हैं अब देखो यह सबसे पहले हम पर्चेज आडर करते हैं करने के बाद हम अपने supplier से पच्छे आडर अपरूब कराते हैं यानि रेट अगर रखे लिए सब्सक्रेटरी करा लेते हैं उसके बाद करते हैं और उस आडर को क्लोज करते हैं जब हम पर्चेज आडर को सबसे पहले यह करना पड़ेगा कि सप्लाइर को में आडर देना है सप्लाइर का नेम कंफर्म होना चाहिए किस आइटम के लिए सब करना है क्या है क्या है रेट क्या है कि अब और है सबसे फेले प्लेसिंग पर्चेज आडर याणि सबसे पहला काम क्या करते हैं पर चेजज प्लेस करते हैं सप्लाइर और चौथा अगर जरूरी हुआ तो पर्चेज रिटर्न करना अधर्वाइस को जरूरत नहीं है और फाइनल मेंकिक पेमेंट तो सप्लायर को पेमेंट यह सारे सबसे पहले हम आउडर देंगे आउडर देने के बाद प्रोडेक्ट रिसीब होगा रिसीब होने के बाद अगर अगर खराब कूई बापस करेंगे और वाफसी के बाद कीर हम को जो है मिलेगा है नवाइस के बाद अगर हमको रिटर्ण करना है तो मो Rat और उसके बाद भी वाफसी करना है थे तो एब देखिए कि मैं यह बोला जा रहा है कि वाक्षी के लिए दो आपके पास दिये गए है एक है रिजेक्शन आउट और दूसरा है डेविट नोट ता डिफ्रेंस इज वें दापूट सा रिजेक्टेट विपोर इकॉर्डिंग दपर्चेज इन्वाइस अगर हमारा बिलिंग से पहले वापस क करना है तो इस्तिमाल किया जाएगा यूज किया जाएगा वें दापूट साथ एक्टेट आप्र डिकॉर्डिंग दापूट इन्वाइस देंदा रिजेक्शन डिटेल सूड वी एकांट डेविट लो अगर बिलिंग के बाद वापस करना है तो अब यहां पी ट्रांजेक का है सबसे पहले रिकॉर्डिंग पर्चेज आडर पाउचर अगस्ते दोजार प्लेस एन और टू सैमसंग इलेट्रोनिक्स पार पर चेजिंग दा फालूइंग स्टॉक आइटम इस आडर नमकर पीजिरो यहां पर दो आइटम के लिए हम आडर दे रहे हैं ठीक यह आडर लिए है विंडोज साथ डी ब्टन में प्रेस लिए और करने के बार कंपनी ओपन करें कि सबसे पहला काम कि और कंपनी ओपन करने के बाद या पर या देटा में आ गए और डी तक अपनी कंपनी को सेलेक्ट कर लें अब हमें क्या करना है सबसे पहले हम क्रियेट पर जाएंगे और लेजर पर जाएंगे और यहां पर हमारा सप्लायर दे रखा है सैंसंग इलेट्रोनिक्स इसका लेजर हमें बनाना है तो हम यहां सैंसंग इलेट्रोनिक्स को पर लिया हमें यहां से कॉपी और हमें इसी के ना यहां गुरूप सेलेक्ट कर लेंगे संड्री डेर च्छिक यह एड्रेस कर देंगे और करने के और करने के पाद चुक्छ प्लेसक्ट करना है इसलिए हमें जाना पड़ेगा पर्चिज आडर वाउचर में पर आपको आपको जाना है सो इनाइक्टिव में जाने के बाद आड़र की भीतर आपको मिलेगा पर्चेजर ऑडर किलिक करेंगे कुलिक करने के बाद यह पुछेगा चाहते हैं आप करेंगे यह और हम इस वाउचर को एक्टिवेट कर लेंगे के पार्टी का ने मुझाएगा सैमसंग इलेट्रोनिक्स और हे हमें बना है order नंबर वब में सेके जो फमारा order नंबर है यह कि यह आट रहें मोच पूंड करें देश है कि पर्चेज आडर का जो गुरूप होगा वह भी होगा हमारा पर्चेज अकाउंट कि और इतको हम कर लेंगे एक्सिप्ट नेम आप आइटम किस आइटम के लिए ओडर दे रहे हैं अब इस टॉप लोड तम्याद कर लेंगे नई आइटम बनाना पड़ेगा प्रियेट पर जाएंगे और हम यहां बनाएंगे इस तैंसंग अब यहां पर इचुकिए सैंसंग का वासिंग मसीन है इसलिए अड़ सी से ग्रुप बना लेंगे रूप का नाम हो जाएगा सैंसंग के वासिंग मसीन इसलिए हमारा गुरूप होजए क्या हुँआ है जाए दिखा जिशेंगा कि यहां पर के टेग्री पूछा जाएगा यह हमारा टाप लोड इसलिए के टेग्री टाप लोड करेंगे यूनिन नंबर हो जाएगा कंट्रोल एसे करेंगे एकसेट अब यहां में कॉंटि देना है तो हमारी कॉंटिटी कितनी है पचास पीस 15000 के रेट से हम भरेंगे 50 पीस तो जाएगा 15 है ठीक है और इंट्र करेंगे और बनाएंगे और दूसरा हो जाएगा हमारा सैमसंग सिक्स केजी फ्रंट लोड वासिंग मसीन सैमसंग 6 kg फ्रंट लोड वासिंग मसीन यह भी हमारा चला जाएगा सैमसंग वासिंग मसीन में कैटेग्री यह फ्रंट लोड है यूनिट नंबर है एकसेप कर लें कितना पीस है पचास पीस रेट की सब्सक्राइब यह आडर ने प्लेस करने के लिए आपको रिपोर्ट शेक करना है कि यह आडर प्लेस करने के लिए बताया गया है कि अब इसको चेक करने के लिए आपको चाना होगा पर्चेज आडर वाउचर रेजिस्टर में तो आप यहां पर अड़ चीब आ जाएंगे और यहां सर्च कर लेंगे परचेज आडर अपको यहां मिलेगा परचेज आडर अब परचेज आडर वाउचर के नाम से दिखाए यहां पर आएंगे यहां पर आपको वह आडर दिखाएगा जो आडर आपने प्लेस किया कि ठीक है कि यहां हो गया हमारा पहला आडर कि फिर इसके बाद एक रिपोर्ट और आपको चेक करना है दोसरा जो रिपोर्ट है वह है परचेज आडर डिव अनली तो देखिए यहां पर हमारा लिस्ट आप आपको दिखाएगा और हम गोटू पर अगर आए और यहां अलग लाइन में दिख रहा है कि दोनों आइटम के लिए अलग-अलग दिख रहा है यह आइटम वाई जहां पर दिख रहा है यह पर देना है यह हो जाएगा तो यही दो इंट्री आज आपको करना है के वल्ग पर्षेज आडर केंट्री आज आपको करने ही तो बस आज की क्लास यहीं पर समाथ हो रही है